हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel ABC classes by Rajan Verma. दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे UPsssc 2022 PET के द्वारा आने वाली भर्तियां और वो कब से आएंगी, क्योंकि काफ़ी समय बीत गया है आपका PET 2022 का रिजल्ट आए, तो हम इसी बारे में यहाँ पर बात करेंगे कौन-कौन सी वैकेंसी आने वाली है और लगभग कितनी वैकेंसी आएगी, ठीक है, कितने पोस्ट होंगे उसमें, तो इन सारी चीज़ों पे हम बात करेंगे, ठीक है। तो Upsssc Pet 2022 दोस्तों आपका अभी देखिए अप्रैल चल रहा है, तो अप्रैल में कोई भी वैकेंसी नहीं आएगी, ये आप सभी को भी पता होगा, ठीक है। अप्रैल के बाद मई आएगा आपका, मई के लास्ट वीक में, ठीक है ना, लास्ट वीक में आपका नोटिफिकेशन आएगा और मई और जून मिलाकर आपके दो नोटिफिकेशन आ जाएंगे, ठीक है, दो नोटिफिकेशन आ जाएंगे नई भर्तियों के लिए PET 2022 से, PET 2022 से। तो कौन-कौन सी आएगी तो हम बात करते हैं। देखिए सबसे नंबर वन पर है ag ta। ag ta का मतलब एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चरल टेक्निकल असिस्टेंट, ठीक है ना। तो यहाँ पे एग्रीकल्चर से जो भी मतलब आपका क्वालिफिकेशन है उनके लिए आएगा और बहुत अच्छी वैकेंसी आएगी, 3400 प्लस आएगी, ठीक है ना, 3400 से प्लस ही वैकेंसी आएगी। और यहाँ पर जो आपका PET 2022 का क्राइटेरिया होता है शॉर्ट लिस्टिंग का, उसका जो कट ऑफ होगा वो क-, बहुत कम होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, एक स्पेशल क्वालिफिकेशन मांगा जाता है, स्पेशल क्वालिफिकेशन मांगा जाता है, इस वजह से इसका जो कट ऑफ है वो आपका कम जाएगा। अगली भर्ती की बात करें तो junior assistant 2022 पेट से जो आएगा उसमें 3000 से ज़्यादा पदों पे भर्ती होगी, 3000 से ज़्यादा पदों पर यहाँ पर भर्ती की जाएगी, ये 3000 से 4000 पद भी हो सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने लिखा है दोस्तों एकेडमिक मार्क्स। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि अभी तक junior assistant की वैकेंसी में आपका ट्वेल्थ का <coughs> ट्वेल्थ का आपका होता है, ट्वेल्थ का मार्क्स मिलता है, ठीक है, अगर आप फर्स्ट डिवीजन है, और ग्रेजुएशन के भी मार्क्स मिलते हैं, ठीक है, अगर आप मार्क्स, ठीक है, अगर आप क्या है फर्स्ट डिवीजन है, सेकंड डिवीजन है, इस हिसाब से मार्क्स मिलता है। लेकिन अभी क्या चल रहा है, आपके एकेडमिक मार्क्स को हटाने के लिए कुछ बातें चल रही हैं, ठीक है। तो वो हो सकता है कि आपका एकेडमिक का मार्क्स हट जाए, सिलेबस भी बदलने की संभावना यहाँ पर है, ठीक है। तो ये चीजें हैं, अभी ये क्लियर तो नहीं है, जैसे ही क्लियर होगा मैं आप सभी को बता दूंगा। दूसरी भर्ती हो गई junior assistant, इसके लिए क्या मांगा जाता है ये आप जान लीजिए। ट्वेल्थ पास होना चाहिए, प्लस ट्रिपल सी होना चाहिए, और साथ में आपका इंग्लिश टाइपिंग होना चाहिए 30 वर्ड पर मिनट, और आपका क्या होना चाहिए, हिंदी टाइपिंग आपको आनी चाहिए 25 वर्ड पर मिनट WPM। और हिंदी की जो बात करें तो दो फॉन्ट होता है, एक होता है मंगल और एक होता है कृतिदेव, ठीक है। तो दोनों दोनों ऑप्शन रहेगा, आप चाहे इस पे टाइपिंग करें चाहे इस पे टाइपिंग करें, हाँ, लेकिन टाइपिंग दोनों करनी है, इंग्लिश और हिंदी दोनों करनी है। तो ये चीज़ हो गई। अब बात करें कि सर इनमें से पहले कौन आएगा, तो आप इतना जान लीजिए मई मंथ में ही आपका, मई के लास्ट तक, मई के लास्ट तक आपका ag ta और junior assistant ये दोनों आगे पीछे आने वाले हैं। बात करते हैं अगली भर्ती 2022 पेट से कौन सी आएगी। accountant लेखा की जो भर्ती है वो भी आपकी पेट 2022 से आएगी। इसके लिए आपका कॉमर्स होना चाहिए, कॉमर्स बैकग्राउंड होना चाहिए, मतलब कि बीकॉम होना चाहिए, ठीक है। इसके लिए भी आपका जो पेट का कट ऑफ होगा वो कम जाएगा, पेट का कट ऑफ जो होगा वो कम जाएगा क्योंकि ये एक स्पेशल मांग लिया गया है। फिर आपकी चौथी जो है ग्राम विकास अधिकारी और ग्राम पंचायत अधिकारी vdo की भर्ती आएगी, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं ये जो चार मैंने लिखे हैं ये दोस्तों 100% आपकी आनी आनी है, किससे, पेट 2022 से। आगे भी आपका lower है, lower, ठीक है, एएसओ जिसका अभी डीवी होने वाला है हाल ही में, बहुत जल्द एक दो दिन में आपका नोटिस भी आ जाएगा, एएसओ 2023, ठीक है, और जेई का भी आपका 2023 और गन्ना पर्यवेक्षक, गन्ना पर्यवेक्षक, ठीक है। तो इन चारों में से हो सकता है कि कुछ भर्ती आपका क्या है थोड़ा लेट हो जाए, लेकिन ये सब भी आपके निकलने की संभावना है और ये आपके 100% आने हैं, ठीक है। तो यूपी ट्रिपल एस सी से रिलेटेड रिलेटेड जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलूंगा अगली जानकारी के साथ, तब तक आप बने रहें हमारे साथ। Thank you so much, bye bye, take care.